जय हिंद दोस्तों, मैं गगनदीप आप सभी का स्वागत करता हूं proud group of NCC YouTube channel पर। और अगर आप 2021 RDC के लिए सिलेक्ट होना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कौन से इवेंट के लिए कितने कैडेट सेलेक्ट होंगे। जैसे कि Rajpath के लिए इस बार कितने कैडेट सेलेक्ट होंगे, guard of honour के लिए कितने होंगे, YEP के लिए कितने होंगे, best cadet के लिए कितने होंगे, अगेन किस डायरेक्टरेट से कितने कैडेट सेलेक्ट होंगे, यानी कि पर डायरेक्टरेट कितने कैडेट सेलेक्ट होंगे, अगेन बॉयज़ कितने सेलेक्ट होंगे और गर्ल्स कितनी सेलेक्ट होंगी। तो ये सारी चीज़ों को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला है Rajpath परेड कंटीजेंट के लिए। तो Rajpath के लिए 357 टोटल तीन सौ सत्तावन कैडेट सेलेक्ट होंगे, जिसमें एस डी एक सौ सतासी और एस डब्ल्यू एक सौ सत्तर। उसमें भी अगर हम अलग-अलग बात करते हैं तो अगर आप आर्मी विंग से हैं और एस डी हैं तो सेवन कैडेट पर डायरेक्टरेट टोटल 119, यानी कि 17 डायरेक्टरेट हैं, 17 इंटू सेवन करोगे तो 119 टोटल सेलेक्ट होंगे एस डी आर्मी के, जिसमें से हर एक डायरेक्टरेट से 7 सेलेक्ट होंगे। इसी तरीके से अगर आप नेवी से हैं और एस डी हैं तो दो कैडेट पर डायरेक्टरेट टोटल 34, एसडी एयर से हैं तो दो कैडेट पर डायरेक्टरेट अगेन 34 टोटल, एसडब्ल्यू आर्मी से 8 कैडेट पर डायरेक्टरेट 136 टोटल, एसडब्ल्यू नेवी से 1 कैडेट पर डायरेक्टरेट टोटल 17, एसडब्ल्यू एयर से 1 कैडेट पर डायरेक्टरेट टोटल 17। और अगर हम पर्टिकुलरली डायरेक्टरेट की बात करें तो हर एक डायरेक्टरेट से 21 कैडेट सेलेक्ट होंगे, जिसमें एस डी 11 और एस डब्ल्यू 10। तो ये होगी हमारी Rajpath परेड कंटीजेंट के सिलेक्शन की बात कि कितने कैडेट सेलेक्ट होंगे। अब आप देख सकते हैं कि आप एस डी हैं या एस डब्ल्यू हैं और आप कौन सी विंग से हैं, आर्मी से हैं, नेवी से हैं, एयर से हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि Rajpath के लिए कितने कैडेट सेलेक्ट होने वाले हैं। उसी हिसाब से आप अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि guard of honour की। Guard of honour के लिए टोटल 153 कैडेट सेलेक्ट होंगे, जिसमें एस डी 102 और एस डब्ल्यू 51, ठीक है। और इसमें एस डी आर्मी से सेलेक्ट होंगे, एस डी नेवी से, एस डी एयर से और एस डब्ल्यू। तो एस डी आर्मी से दो कैडेट पर डायरेक्टरेट टोटल 34, एसडी नेवी से भी 2 कैडेट पर डायरेक्टरेट 34, एसडी एयर से भी 2 कैडेट पर डायरेक्टरेट 34 और एसडब्ल्यू सभी मिला के 3 कैडेट पर डायरेक्टरेट टोटल 51। और अगर हम डायरेक्टरेट वाइज पर्टिकुलरली बात करें तो हर एक डायरेक्टरेट से guard of honour के लिए 9 कैडेट सेलेक्ट होंगे, जिसमें 6 एसडी होंगे और 3 एसडब्ल्यू होंगी। अब हम BEST CADET की बात कर लेते हैं। अगर आप BEST CADET के लिए सिलेक्ट होना चाहते हैं तो टोटल 153 कैडेट पार्टिसिपेट करेंगे। 1 कैडेट होगा ईच फॉर एसडी आर्मी से एक, एसडी नेवी से एक, एसडी एयर से एक, एसडब्ल्यू आर्मी से एक, एसडब्ल्यू नेवी से एक, एसडब्ल्यू एयर से एक और 3 कैडेट होंगे जेडीडब्ल्यू से। तो इस तरीके से टोटल मिला के 153 कैडेट सेलेक्ट होंगे all over India best cadet competition के लिए।
और यहाँ पर हम टोटल स्ट्रक्चर की यहाँ पे बात करते हैं तो पर डायरेक्टरेट से टोटल नाइन कैडेट होंगे, जिसमें तीन एस डी, तीन एस डब्ल्यू और तीन जे डी जे डब्ल्यू मिला के। YEP की बात करें तो YEP के बारे में अभी कोई प्रॉपर इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी नहीं गई और कहा गया है कि ये इन्फॉर्मेशन आपको बाद में प्रोवाइड की जाएगी। NIAP की अगर हम बात करते हैं, NIAP जिसे हम नेशनल इंटीग्रेशन अवेयरनेस प्रोग्राम या नेशनल इंटीग्रेशन अवेयरनेस प्रेजेंटेशन कहते हैं, तो उसमें टोटल 85 कैडेट पार्टिसिपेट करेंगे, जिसमें पर डायरेक्टरेट पाँच कैडेट होंगे, जिसमें से तीन बॉयज़ और दो गर्ल्स। तो इस तरीके से आपकी वैकेंसी रहने वाली है डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स के लिए। ये पता होना हमको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जिस चीज़ के लिए हम प्रिपेयर कर रहे हैं, अगर हमको पहले से पता है कि कितना कंपटीशन है, कितने कैडेट सेलेक्ट होना है, तो हमें पता होगा कि हमें ऊपर के दो कैडेट्स में आना है, ऊपर के तीन कैडेट्स में आना है, ऊपर के पाँच कैडेट्स में आना है। उसी हिसाब से हम अपनी प्रिपरेशन को कर पाएंगे। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस तरह की और भी वीडियो मैं बनाता रहता हूँ NCC और डिफेंस से रिलेटेड। तो अगर आप चाहते हैं कि इस तरह की हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं। इस तरह की और वीडियो के लिए जुड़े रहिए proud group of NCC YouTube channel के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.